Ajay Devgn को इंडस्ट्री में बहुत ही सॉर्ट आउट एक्टर माना जाता है। वो अपना काम करते हैं और बस घर जाते हैं और बहुत ही डिसिप्लिन से चलते हैं। लेकिन एक बार उनकी एक फिल्म की मेकिंग के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि अजय देवगन ने अपनी एक्ट्रेस को दिखा दिया कि वो कितना दम रखते हैं और ये एक्ट्रेस थी Raveena टंडन। तो आज कब की और कैसे में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कब अजय वो फिल्म कर रहे थे, क्यों अजय देवगन को Raveena को दिखाना पड़ा कि वो क्या है और कैसे अजय के उस डिसीजन के बाद Raveena को भी अजय क्या है ये समझ आ गया। ये बात उस टाइम की है जब अजय देवगन अपने करियर के इनिशियल डेज में Raveena टंडन के साथ कुछ फिल्मों में नजर आ रहे थे। इसी दौरान इन दोनों ने ईयर 92 में एक फिल्म साइन की थी। ये फिल्म थी Gair. इस फिल्म की बहुत कुछ शूटिंग तो हो चुकी थी, लेकिन बीच में कुछ ऐसा हो गया कि बाकी का पोर्शन शूट नहीं हो पाया। साथ ही डबिंग और कुछ टेक्निकलिटीज इस फिल्म में होनी बाकी थी। लेकिन इसी दौरान अगर Raveena और अजय देवगन की बात करें तो इन दोनों के बीच भयंकर झगड़ा हो गया, क्योंकि Raveena टंडन मीडिया में कहने लगी कि अजय देवगन के साथ वो रिलेशनशिप में है, वो उनके साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाती है। वहीं अजय देवगन ने मीडिया में Raveena के लिए कुछ इंटरव्यूज ऐसे दिए कि ये खुद ही अपने आप की लाइफ में मुझे इमेजिन करती है और मुझे लगता है कि इसे एक मेंटल डॉक्टर की ज़रूरत है। इन दोनों का रिश्ता इतना ख़राब हो गया था, ये मीडिया में एक दूसरे के खिलाफ इस तरह की बातें कर रहे थे। साथ ही ये दोनों एक दूसरे की शक्ल तक देखना पसंद नहीं करते थे, फिल्म तो बहुत दूर की बात है। और इस कारण इस प्रोड्यूसर की ये फिल्म भी अटक गई। कुछ सालों बाद प्रोड्यूसर वापस इस स्थिति में आ गया जब वो इस फिल्म को रिलीज कर पाए। ये टाइम था ईयर 99, लेकिन तब तक अजय और Raveena का रिलेशनशिप बिल्कुल बदल चुका था। ये दोनों एक दूसरे के साथ काम नहीं करना चाहते थे और इधर प्रोड्यूसर को Raveena टंडन से डबिंग करवानी थी। तब प्रोड्यूसर ने Raveena टंडन को डबिंग के लिए जब बुलाया तो उन्होंने डबिंग करने से मना कर दिया। प्रोड्यूसर ने यही बात जब अजय देवगन को बताई तब अजय देवगन ने प्रोड्यूसर को एक आइडिया दिया जिससे प्रोड्यूसर का काम भी हो गया और उन्हें Raveena की हाथा जोड़ी भी नहीं करनी पड़ी। वेल, अजय देवगन ने कहा कि अगर Raveena टंडन डबिंग के लिए नहीं आ रही है तो आप उसकी आवाज़ किसी डबिंग आर्टिस्ट से ही रिकॉर्ड करवा दो। इसके बाद जैसा अजय ने बोला प्रोड्यूसर ने वैसा ही किया, उनकी फिल्म कंप्लीट हुई और फाइनली ईयर 99 में उन्होंने अपनी इस फिल्म Gair को रिलीज़ किया बिना Raveena टंडन की आवाज़ के। और जब ये फिल्म रिलीज़ हो गई तब Raveena को भी समझ आ गया कि अजय देवगन क्या चीज़ है। कब की और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नई स्टोरी के साथ। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.